चचिरे भाई ने जमीन के बिवाद में की भाई कि हत्याय। लोटा था भीती रात आरोपी ने अन साथ यूब साथ सराप पीकर अपने चचेरे भाई की सरिया और अन्य गातक हत्यारों से पीट-पीट कर हत्या करदी मिर्थक के परजिनों ने बताए कि आरोपी आधितन अपराधी है और बलातकार के माम रिख मैसेजा काट कर जेल से लो मारा है शर्ये से यह दिया है और हम सब सो रहते हैं कौन लोग थे जुनों न मारा है यह खास परवार के आदमी है पुराने से यह दुश्मनी करते आ रहे हैं कि बाबा तेरी जमीन विकवाऊंगा एक बच्चे की मौत मारूंगा तो मार दिया इसने वो रिस्ते में कौन है आ परवार के जो चाचा है ना वो चाचा लगते आके रंजिस्त क्या थी आप लों तोनों कुछ भी नहीं वो चार भाई है चार रहों के भाई की बिख गई तो बाबा तेरी भी बिखवाऊंगा यह जरावट वो मानते आएं कि अज़ा था हां वो भी जेल में गया था वो जेल से यह भी कहा था कि मेरा बच्चा छूटी आएगा एक बच्चे को तेरी मौत कर दूंगा किस आरोप में वो उसने पीज़ा था वो बलातकार किया था उसने अपनी कि बैन के साथ कि चाचा की लड़की लगती है अब यह रहे हैं अब यह ऊटसा रह सकता हुए ज़ान देकर भवान पूड़ा गाउँ में बंजारा जाद के लोग रहते हैं इसमें मेक सिंघ नाำं के इत्रेक्टे जो कि संथ हो गए है उनके नाम पर आठ विगे की जमीन है उनहीं के भाई के लड़के ये लोग उस आठ विगे को जमीन को लिखाने का प्रयास कर रहा है उस रात में 12 वजे के लगबत सुचना मिली कि लाल जो कि में एक सिंगा लड़का है उसको उन्होंने सरिया से मारा मार पीट हुई है मार पीट के बाद जो अस्पताल ले गए वहां उसकी देट हुई है इस संब्द में परजनों से तहरी लेकर आगे करवाई की जा रही है जो भी इसमें नामिक अभी उत्तौन गया उन्पर करवाई करा रही है और जो भी तहरीर आए उसके उत्रीत भी करवाई करेंगे और अगर अपरादी है तुसरे उसके अत्रीत भी करवाई करेंगे हैं